गीता ज्ञान संस्थानम गीता मनीषी स्वामी ज्ञानानंद महाराज से भेंट करने के लिए मुख्यमंत्री Nayab Saini पहुंचे और इस दौरान उन्होंने मुलाकात के साथ साथ कांग्रेस पर भी निशाना साधा और कहा कि हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और कांग्रेस के करनाल लोकसभा प्रत्याशी बुद्धिराजा को अदालत ने भगोड़ा घोषित किया है। इस पर उन्होंने कहा कि कांग्रेस का यही इतिहास रहा है, कांग्रेस के अंदर ऐसा कोई व्यक्ति नहीं जो भ्रष्टाचारियों से जुड़ा ना रहा हो, जो भ्रष्टाचारी ना रहा हो।
कांग्रेस ने नारे दिए हैं, कांग्रेस ने लोगों को सजे बाग दिखाए हैं, उनका शोषण किया है। लोग समझ रहे हैं। कांग्रेस ने लोगों को लाइन में खड़ा किया है, उनको प्रताड़ित करने का काम किया है। लोगों के ऊपर जो अत्याचार कांग्रेस के समय में हुए, लोग आज भी उस बात को बिल्कुल एकदम जब उनके शासन का दौर याद आता है तो उनके अंदर एक अलग रोंगटे खड़े करने वाला लोगों के अंदर माहौल पैदा होता है। नहीं देखिए, क्योंकि कांग्रेस के अंदर ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जिसके ऊपर भ्रष्टाचार का दाग ना हो। जो उसको गाली भी देते थे, कांग्रेस उनको भी गले लगाने का काम करते हैं। जो लोग ये बात बोलते थे मंचों पर खड़े होकर के कि हम कट्टर ईमानदार हैं, हमारी पार्टी कट्टर ईमानदार है, वो कांग्रेस से भी ज़्यादा भ्रष्टाचारी निकले। वही लोग ये बात बोलते थे, उनकी वीडियो जारी है कि अगर सोनिया गांधी की ईडी जांच कराई जाए तो वो जेल में चली जाएगी, उसके ऊपर मुकदमा दर्ज होगा। वही लोग बोलते थे। और वो लोग ये बोलते थे कि मुझे मुख्यमंत्री बनाओ, मैं शीला दीक्षित को अंदर कर दूंगा, उसने भ्रष्टाचार किया है। और वही उससे ज़्यादा भ्रष्टाचारी निकला, सो जेल में चला गया। आपके सामने है जो लोग, क्योंकि ये हमारे हरियाणा के अंदर समझते हैं लोग, एक कहावत है कि हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और। इसे कांग्रेस, जिस जो व्यक्ति कांग्रेस को गाली देता था, कांग्रेस ने उसको गले लगा लिया। इस प्रकार का वातावरण लोग समझ रहे हैं कि भ्रष्टाचारी लोग हैं और ये लोगों को परेशान करने वाले लोग हैं। आज तो चुनाव है, चुनाव के समय से जब आग दिखाते हैं, परंतु चुनाव के बाद उन्हीं लोगों का शोषण करते हैं लोग। हम उसकी तुलना भी करते हैं, हुड्डा शासन की भी करते हैं। हुड्डा के शासन में 2 रुपये का चेक, 5 रुपये का चेक किसानों को मिलता था। हम बताते हैं, मनोहर लाल जी ने 267 करोड़ रुपया हुड्डा का ही तो किसानों को उसका मुआवजे के तौर पे जो रुका पड़ा था, मनोहर लाल जी ने दिया है। और इन्होंने 1100 करोड़ रुपया 10 वर्षों के अंदर दिया। और हमारी सरकार ने 12,500 करोड़ रुपया किसानों की अगर फसल का खराबा हुआ है तो किसान तक पहुंचाने का काम किया है। कांग्रेस के समय के अंदर एक युवा को अगर नौकरी लगनी होती थी, वो पूरे गांव को इकट्ठा करके किस तरीके से नौकरी लगती थी, वो भ्रष्टाचार से नौकरी लगती थी। घूमता रहता था, चक्कर काटता रहता था, कभी हुड्डा के चक्कर काटता था, कभी वो किसी मंत्री के चक्कर काटता था, नौकरी नहीं लगती थी, पैसे भी चले जाते थे। परंतु ये सिस्टम हमारी सरकार ने बिठाया है कि आज बिना पर्ची बिना खर्ची के युवाओं को रोजगार मिला, आज युवाओं को विश्वास बढ़ा है।